नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। हम लोग स्पोर्ट्स सीरीज के तहत अभी हम लोग नेशनल अवार्ड की बात कर रहे हैं, राष्ट्रीय खेल पुरस्कारों की बात कर रहे हैं। और आप लोग जैसे कि पिछली क्लास में पढ़ रहे थे, हमने मेजर ध्यानचंद Khel Ratna Award और अर्जुन Khel Ratna Award या पुरस्कार पढ़ चुके हैं। आज उसके आगे की कड़ी या उसके आगे की सिलसिला शुरुआत करते हैं। चलेगा, तैयार हो जाएगा शारीरिक और मानसिक रूप से इस यात्रा के साथ में। तो आज जो पहला अवार्ड है जिसके बारे में हम लोग चर्चा करने वाले हैं, द्रोणाचार्य। दोस्तों सबसे पहले हमसे एग्जाम में एक प्रश्न पूछेगा कि आचार्य द्रोणाचार्य या सिंपल कहें कि द्रोणाचार्य पुरस्कार का संबंध किस क्षेत्र से है, तो आप बताएंगे खेल से है। अब खेल से तो है, लेकिन यह पुरस्कार हम किसे देते हैं, तो आप बताएंगे कोच या प्रशिक्षकों को दिया जाता है। किसे दिया जाता है दोस्तों? कोच या प्रशिक्षकों को दिया जाता है। ये बात हम यहां से याद रखेंगे। अब देखें, हमसे कभी पूछता है जो इंपॉर्टेंट प्रश्न है कि भारत सरकार के द्वारा कौन देगा, तो आप बताएंगे केंद्रीय सरकार या भारत सरकार के द्वारा दिया जाता है। अब हमसे ये प्रश्न जो है बड़ा इंपॉर्टेंट बनेगा कि इस पुरस्कार की शुरुआत स्थापना कब हुई, तो दोस्तों याद रखेंगे उन्नीस सौ पिचासी, 1985। क्या याद रखोगे? 1985, ठीक है। 1985 में द्रोणाचार्य पुरस्कार की शुरुआत की गई थी या हुई थी। अब यहां से याद रखना कि उन कोचेस को यह किसे दिया जाएगा, प्रशिक्षकों को या कोचेस को दिया जाता है। यह कोचों को सुसंगत आधार पर उत्कृष्ट और मेधावी कार्य करने और खिलाड़ियों को अंतरराष्ट्रीय स्तर पर बेहतर प्रदर्शन करने के उपलक्ष्य में उनको सम्मानित किया जाता है। इसे हम कहेंगे द्रोणाचार्य या आप कहेंगे द्रोणाचार्य पुरस्कार, ठीक है ना। अगली देखें, अगला पॉइंट याद रखेंगे, इससे आपसे पूछेगा कि इसकी पुरस्कार राशि कितनी है, तो हम बताएंगे 15 लाख रुपए है। कितनी बताएंगे? 15 लाख रुपए है। अब प्रश्न क्या बनेंगे, साथ ही साथ में आपको क्या रहेगा कि यहाँ पे द्रोणाचार्य की एक ब्रॉन्ज स्टैचू या आपकी कांस्य की प्रतिमा भी दी जाती है, ठीक है, सम्मान पत्र दिया जाएगा। तो जो सवाल बनेंगे आपकी परीक्षा के लिए कि हमसे पूछेगा कि इस पुरस्कार की या तो आपसे स्थापना पूछेगा, ठीक है, या आपसे शुरुआत पूछेगा, स्टार्टिंग पूछेगा, ये प्रश्न हमसे दोस्तों पूछेंगे एग्जाम में, है ना। तो आप बताएंगे इसकी शुरुआत हुई थी 1985 में। कब हुई थी? 1985 में। फिर पूछेगा कि बताइएगा पुरस्कार राशि दोस्तों कितनी है, तो पुरस्कार राशि है इसकी 15 लाख रुपए, ठीक है। क्या पुरस्कार राशि है? 15 लाख रुपए है। और एक आपको कांस्य या ब्रॉन्ज स्टैचू मूर्ति दी जाएगी, ये भी याद रखेंगे। आगे बढ़ते हैं तो द्रोणाचार्य अवार्ड के बारे में देखें, लाइफ टाइम कैटेगरी में भी यहाँ पे खिलाड़ियों को सम्मानित किया जाता है। किस कैटेगरी में? लाइफ टाइम कैटेगरी में। जैसे बात की जाए कोच, <clears throat> coach को और कोच।
किस कोच को यह पुरस्कार दिया गया या वह कोच किस खेल से संबंध रखते थे, ये इस टाइप के प्रश्न हमसे पूछेगा। जैसे हाल ही में जो पुरस्कार दिया गया है वो टीपी ओसेफ को दिया गया है। अब प्रश्न आएगा, बताएं कि हाल ही में द्रोणाचार्य अवार्ड जो लाइफ टाइम कैटेगरी में दिया गया है वो किसे दिया गया है, तो आप बताएंगे इनका नाम है टीपी ओसेफ, इनका संबंध किस खेल से है? एथलेटिक्स से है। किससे है? एथलेटिक्स से है। अगला नाम याद रखेंगे सरकार तलवार, और सरकार तलवार का संबंध क्रिकेट खेल से है दोस्तों। किस खेल से है? क्रिकेट खेल से है, ये बात याद रखेंगे। दूसरा सरपाल सिंह, सरपाल सिंह इनका संबंध किससे है? हॉकी से है। तो ये दोस्तों आपको याद रखना है। असन कुमार कबड्डी से संबंध रखते हैं। असन कुमार का संबंध किस खेल से है? कबड्डी से। फिर है तपन कुमार पेनगड़ी, स्विमिंग से संबंध रखते हैं। अब हमें याद रखना है कि आपका आचा द्रोणाचार्य पुरस्कार लाइफ टाइम अचीवमेंट कैटेगरी में अभी हाल ही में कौन या कौन से कोच हैं और उनका संबंध किस खेल से है, तो आप याद रखेंगे आपके टीपी ओसेफ, इनका संबंध किससे? एथलेटिक्स से है। सरकार तलवार, इनका संबंध किससे? क्रिकेट से है। सरपाल सिंह, इनका संबंध किससे है? हॉकी से है। असन कुमार, इनका संबंध किस खेल से है? कबड्डी से है। और आपके तपन, तपन बुझाएगा पानी, तो ये स्विमिंग करेंगे, याद रखिएगा। असन कबड्डी खेलते हैं, सरपाल नाम से समझ में आ रहा है आपके हॉकी प्लेयर है। सरकार तलवार, सरकारों पे तलवार लटकी है क्रिकेट की तरफ के कारण, ऐसे याद रखो। और ओसेफ साहब आपके एथलेटिक्स से संबंध रखते हैं। <clears throat> ध्यानचंद पुरस्कार की यदि हम लोग बात करते हैं तो ध्यानचंद पुरस्कार आप याद रखेंगे कि ये इसकी स्थापना कब की गई थी, तो आप बताएंगे 2002 में। ये मैंने आपको उस समय हॉकी जब खेल हम लोग पढ़ रहे थे तब मैंने आपको पढ़ाया था, याद आ रहा होगा शायद आपको। तो मेजर ध्यानचंद पुरस्कार खेल रत्न नहीं है, या अकेला ध्यानचंद पुरस्कार याद रख सकते हैं, खेल रत्न नहीं है, बार बार कह रहे हैं। तो ये ध्यानचंद पुरस्कार है, ध्यान से सुनना इस बात को। तो ध्यानचंद पुरस्कार की शुरुआत कब हुई? 2002 में हुई थी, ठीक है। हमसे पूछेगा इस पुरस्कार के विजेता को एक तो स्टैचू या प्रतिमा दी जाएगी किसकी? मेजर ध्यानचंद साहब की, ये आप लोग देख पा रहे होंगे, ठीक है। और फिर पूछेगा कि कितनी नगद धनराशि या पुरस्कार राशि दी जाती है, तो बताएंगे दोस्तों 10 लाख रुपए पुरस्कार राशि दी जाती है। कितनी? 10 लाख रुपए पुरस्कार राशि दी जाती है, याद रखिएगा। तो मैं आपके ध्यानचंद पुरस्कार में 10 लाख नगद पुरस्कार राशि दी जाएगी, ये इंपॉर्टेंट बात रहेगी। दूसरी बात जरा यहां से समझिएगा, यह पुरस्कार किन खिलाड़ियों को दिया जाएगा, ये इंपॉर्टेंट है। तो यह उन खिलाड़ियों को सम्मानित किया जाता है जिन्होंने अपने प्रदर्शन, अब जिन्होंने खेल में बहुत बेहतर प्रदर्शन किया हो या योगदान दिया हो जब वह उस खेल में शामिल होते होंगे। लेकिन यदि पता चले कि वह खेल से रिटायरमेंट हो चुके हैं या सेवानिवृत्त हो चुके हैं और दोस्तों फिर भी उस खेल का प्रचार प्रसार करते हैं या खेल भावना को बढ़ाने में मदद करते हैं या कुछ खिलाड़ियों को प्रोत्साहित करते हैं, तो ऐसे खिलाड़ियों को, या ऐसा कहें कि जीवन भर उस खेल के प्रति समर्पित या समर्पण की भावना जो खिलाड़ी रखते हैं, ऐसे खिलाड़ियों को आप क्या करते हैं, ऐसे खिलाड़ियों को आप मेजर ध्यानचंद पुरस्कार से सम्मानित करते हैं। इंपॉर्टेंट प्रश्न है, धनराशि पूछेगा तो आप धनराशि इसकी बताएंगे 10 लाख रुपए है, और शुरुआत पूछेगा तो बताएंगे 2002 है। इंपॉर्टेंट पॉइंट बनेगा, याद रखिएगा। खेल और स्पर्धा 2021 में लाइफ टाइम अचीवमेंट के लिए ध्यानचंद पुरस्कार, ये याद रखेंगे। तो आपको कौन कौन से खिलाड़ी है, तो लेखा केसी, लेखा केसी का संबंध बॉक्सिंग से है, इनको सम्मानित किया गया। अभिजीत कुंते शतरंज से संबंधित है, अभिजीत कुंते का संबंध किस खेल से है, तो शतरंज बताएंगे। दरबिंदर सिंह गरचा, दरबिंदर सिंह गरचा हॉकी से संबंध रखते हैं। विकास कुमार कबड्डी से है, नाम सुना होगा आप लोगों ने, ठीक है। सज्जन सिंह कुश्ती के, कितने सज्जन आदमी बेचारे कुश्ती खेलते हैं, है ना। तो ये सब बातें याद रखेंगे। अगला अवार्ड है मौलाना अबुल कलाम आजाद ट्रॉफी। मौलाना अबुल कलाम आजाद ट्रॉफी दोस्तों कहां दी जाती है, तो विश्वविद्यालय स्तर पे जिन खेलों का आयोजन होता है वहां पर मौलाना अबुल कलाम आजाद ट्रॉफी से उन खिलाड़ियों को सम्मानित किया जाता है। विश्वविद्यालय स्तर पे आप लोग याद रखेंगे। स्थापना हमसे कभी पूछता है तो 1956 1957 में इसकी शुरुआत या इसका स्टार्टिंग की गई थी। लेकिन दोस्तों आप याद रखिएगा कि यह इसमें इस पुरस्कार में जो स्टैचू दिया जाता है वो किस तरह का हमें दिखता होगा, क्लियर है ना। तो अब एक बात समझो कि मौलाना अबुल कलाम आजाद ट्रॉफी की स्थापना किस वर्ष हुई, 1956-57 में हुई थी। और आप यहां से याद रखेंगे ये स्टैचू आपको दिख रहा है। क्लियर होगी बात। अगला, अगला पॉइंट देखो, यह विश्वविद्यालय स्तर खेल प्रदर्शन के लिए दिया जाता है। विश्वविद्यालय मतलब मैंने बताया यूनिवर्सिटी लेवल पे जितने स्पोर्ट्स या खेल का आयोजन होगा उन सबको ये क्या करेंगे, हम लोग सम्मानित करते हैं। अगला देखें, विगत वर्ष यानी कि पिछले साल यूनिवर्सिटी लेवल पर अंतरराष्ट्रीय विश्वविद्यालय टूर्नामेंट में जो प्रदर्शन करने वाले खिलाड़ी हैं उनको सम्मानित किया गया, ये बात आप याद रखेंगे। कौन, अब जरा समझते हैं कि <clears throat> जरा यहां से समझते सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन करने वाले विश्वविद्यालय को दिया जाता है जो पिछले वर्ष बेहतर प्रदर्शन कर रहे हो। राष्ट्रीय खेल प्रोत्साहन पुरस्कार की यदि बात की जाएगी तो आप यहां से याद रखेंगे इसकी शुरुआत कब हुई, 2009 में हुई, ठीक है। फिर समझिएगा ये उन कॉर्पोरेट संस्थाएं, निजी या आप कहें सार्वजनिक, दोनों क्षेत्रों में आप इस पुरस्कार से उन संस्थाओं को क्या कर सकते हैं, सम्मानित कर सकते हैं, ठीक है, जो क्या करते हैं नेशनल लेवल पे खेल और उससे जुड़े कई सारे व्यवस्थाओं को बनाए रखने में मदद करते हैं, बड़ी अहम भूमिका निभाते हैं, तो उन लोगों को हम लोग राष्ट्रीय खेल प्रोत्साहन पुरस्कार के द्वारा सम्मानित करते हैं। खेलों के विकास कार्य के लिए प्रमुख पहलें या कुछ विशेष तथ्य हैं, इनको हम यहां से याद रख सकते हैं। जैसे सबसे पहली बात याद रखो, खेलो इंडिया। अब इनसे आपसे एग्जाम में प्रश्न बनेंगे। खेलो इंडिया का आयोजन हाल ही में 2020-21 मैंने सब बताया, आप लोग याद करो। राष्ट्रीय खेल विकास कोष की स्थापना, ठीक है। फिर पूछेगा राष्ट्रीय खेल प्रतिभा योग्यता एनएसटीसी।
ठीक है। फिर पूछता है राष्ट्रीय खे, भारतीय खेल प्राधिकरण प्रशिक्षण केंद्र एसटीसी, ठीक है। विकास क्षेत्र खेल यानी कि सेग, सेज के बारे में पढ़े होंगे। तो ये सभी सिंपल सिंपल से पॉइंट आपको याद रखना है जो हमसे एग्जाम में पूछेगा। तो आपसे जो खेलों से संबंधित जो प्रश्न पूछे जाते हैं उनमें एक अवार्ड का एक बड़ा अहम भूमिका रहती है। कभी कई बार एग्जाम में प्रश्न पूछे गए हैं, तो आप ये प्रदेश अपने भारत देश के यानी कि नेशनल स्तर के प्रमुख खेल अवार्ड को आप ढंग से याद करेंगे, ठीक है। अगली क्लास में हम लोग मिलते हैं कुछ नए फैक्ट के साथ में, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।